Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. Army school में वर्तमान में PGT, TGT और प्राइमरी शिक्षक के लिए आवेदन चल रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आर्मी स्कूल में कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, यानी कि अगर आप आर्मी स्कूल में TGT, PGT या फिर प्राइमरी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो किस प्रकार से आप बनेंगे। इसके तीन स्टेज होते हैं, तीनों के बारे में जानेंगे। और आपकी नियुक्ति कहाँ पर होगी ये भी मैं आपको बताऊंगा, और रिक्त पदों की संख्या क्या है, एज लिमिट क्या होती है, पाठ्यक्रम क्या होता है, परीक्षा कैसे होती है, इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, वो तमाम जानकारियाँ जो कि आप जानना चाहते हैं सारी जानकारी आपको मिल जाएगी आज के इस वीडियो से। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं आर्मी स्कूल के शिक्षक बनने के लिए तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से एक निवेदन है कि वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बताते हैं आपको Important date. तो देखो, रजिस्ट्रेशन जो है ये स्टार्ट हो चुका है 25 अगस्त से और ये कब तक चलेगा, 5 अक्टूबर। तो ये डेट्स अपने दिमाग में आप बैठा लीजिए। और जो आपके एडमिट कार्ड होंगे ये 20 अक्टूबर को उपलब्ध होंगे। आपकी जो परीक्षा है यह 5 और 6 नवंबर को आयोजित की जाएगी। रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि आपका जो स्कोर कार्ड है वो आ जाएगा आपको 20 नवंबर 2022 तक। तो ये टाइमलाइंस हैं, इनको आप बिल्कुल ध्यान से देखिए और इसको याद कर लीजिए। इसके बाद देखिए, आर्मी पब्लिक स्कूल के बारे में जो लोग नहीं जानते हैं उनको बताना चाहूँगा कि आर्मी पब्लिक स्कूल, जिनको एपीएस भी कहा जाता है, ये पूरे भारत में जो मिलिट्री स्टेशन और कैंटोनमेंट्स हैं वहाँ पर स्थित हैं। और इस स्कूल का जो प्रशासन होता है वह लोकल मिलिट्री देखती है, लेकिन ये जो विद्यालय होते हैं ये सीबीएसई से संबद्ध होते हैं। ठीक है, अब वैकेंट सीट्स, कितने पदों पर TGT, PGT और पीआरटी की वैकेंसी है इन आर्मी स्कूल्स में, तो आपको बता दें कि इसके बारे में जानकारी आपको अभी उपलब्ध नहीं कराई गई है। जब आप पहली परीक्षा क्वालिफाई कर लेंगे, यानी कि ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट, इसको ओएसटी कहा जाता है, उसके बाद आपको पता चलेगा कि किस विद्यालय में कितनी वैकेंसी है। तो फिलहाल इसके बारे में ही बात करेंगे, लेकिन आइए कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं। जैसे कि ये जो पूरा सिलेक्शन प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसीजर, इसमें तीन स्टेज हैं। पहला स्टेज क्या है, सबसे पहले तो आप आवेदन करेंगे, उसके बाद आपका ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। ठीक है, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट की डेट भी आ गई है, 5 और 6 नवंबर को ये परीक्षा होगी। और ये जो वैकेंसी है यह एकेडमिक ईयर 2023-24 और ऑनवर्ड के लिए है। यहाँ पर दो प्रकार की वैकेंसीज हैं, एक तो है रेगुलर यानी कि आप अस्थायी तौर से चुने जाएंगे। दूसरा कौन सा है? दूसरा है जिसको आप लोग एडहॉक समझते हैं, यानी कि एक लिमिटेड टाइम के लिए भी आप इसमें शिक्षक बन सकते हैं। तो देखो तो फ्रेंड्स, जो आप OST परीक्षा देंगे तो OST की परीक्षा देने के बाद आपको एक स्कोर कार्ड मिलेगा। स्कोर कार्ड बिल्कुल उसी प्रकार से जिस प्रकार से जब आपने पेट की परीक्षा दी थी उसके बाद आपको एक स्कोर कार्ड मिला था, उसी प्रकार से जब आप परीक्षा देंगे OST यानी कि जो आर्मी स्कूल का जो पहला स्टेज है रिक्रूटमेंट का, तो उसके बाद आपको एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा। और ये जो स्कोर कार्ड है इसमें जो भी अंक आप प्राप्त करेंगे उसी के मुताबिक आप जो है अलग-अलग स्कूल जो कि आर्मी स्कूल से संबद्ध होंगे तो वहाँ पर जब वैकेंसी आएगी तब आप इसी स्कोर के आधार पर उसमें शामिल हो पाएंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए एक बात और भी यहाँ पर दिया गया है कि अगर स्कोर कार्ड आपको मिल गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको नियुक्ति जरूर मिल जाएगी। यह स्कोर कार्ड बिल्कुल पीटी की तरह है, यानी कि उसके बाद जो अलग-अलग स्कूल हैं वहाँ पर जो वैकेंसी आएगी उस वैकेंसी में कितने स्कोर वालों तक को वो कॉल करते हैं उसी के मुताबिक आप उसमें अप्लाई कर पाएंगे। अलग-अलग स्कोर कार्ड होते, मतलब अलग-अलग स्कोर आपके होते हैं तो अलग-अलग जो स्कूल होते हैं उसमें भी कहीं हाई स्कोर वालों को तो कहीं लो स्कोर वालों को भी कॉल किया जाता है। तो किस स्कूल में कितने पद रिक्त हैं ये जानकारी आपको स्कूल से ही मिलती है। और जो भी स्कूल रहेगा वो लोकल न्यूज़पेपर में, अपनी वेबसाइट पर और अन्य माध्यमों से सूचित करते रहते हैं। और यहाँ पर नोटिफिकेशन जो कि आप टेलीग्राम चैनल study with gyan prakash पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी विद्यालयों की लिस्ट मिल जाएगी। आप वहाँ पर डायरेक्ट कॉल करके पूछ भी सकते हैं कि आपके यहाँ कितनी वैकेंट सीटें हैं। ठीक है, तो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट OST के आधार पर क्या मिलेगा आपको? सिर्फ स्कोर कार्ड। इसके बाद देखिए जो सेकंड स्टेज है, सेकंड स्टेज क्या होगा कि आपको पता करना पड़ेगा या आपको पता चल जाएगा कि AWES यानी कि आर्मी वेलफेयर जो स्कूल्स हैं उसमें किस स्कूल में कितनी वैकेंसी है। और इसके बाद आप वहाँ पर अगर आप अंडर कट ऑफ आते हैं, जो आपको कार्ड मिला है स्कोर कार्ड, तो आप वहाँ पर आवेदन करेंगे। इंटरव्यू होगा या नहीं होगा ये निर्भर करता है इस बात पर कि वो स्कूल जो विशेष स्कूल रहेगा जहाँ पर आपने आवेदन किया है वो किस प्रकार का डिसीजन लेता है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि अगर आप रेगुलर टीचर यानी कि अस्थायी शिक्षक बनना चाहते हैं तब आपका जो इंटरव्यू होगा वो होगा सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा। और अगर आप एडहॉक टीचर बनना चाहते हैं फिक्स टर्म के लिए, तब आपका जो इंटरव्यू होगा वो लोकल सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा लिया जाएगा। ठीक है, तो अस्थाई के लिए C S B, C S B central selection board के द्वारा इंटरव्यू होगा और अस्थाई के लिए यानी कि फिक्स टर्म के लिए जब आप शिक्षक बनेंगे तो L S B local selection board के द्वारा आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। तीसरा स्टेज क्या होगा? तीसरे स्टेज में टॉप टू बॉटम एक लिस्ट बनाई जाएगी और आपको नियुक्त कर लिया जाएगा। तो ये है पूरा का पूरा प्रोसेस। तो अब आप समझ गए होंगे। सबसे पहले आपको परीक्षा देनी है जिसमें से आपको स्कोर कार्ड मिलेगा। उसके बाद वैकेंसी जाएंगी अलग-अलग कॉलेजों से, वहाँ पर आपको आवेदन करना होगा। ये आवेदन बिल्कुल फ्री होते हैं। फिर वहाँ पर आपको सेलेक्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए और अगर आप इंटरव्यू में पास होते हैं तब जाकर आपको जो नियुक्ति मिलेगी। और अगर आप लैंग्वेज टीचर या फिर कंप्यूटर टीचर वगैरह बनना चाहते हैं तो इसके लिए वहाँ पर 15 नंबर का हो सकता है कि इवैल्यूएशन टेस्ट, टीचिंग स्किल्स वगैरह का भी लिया जा सकता है। तो आप एक बार पूरा का पूरा जो notification है उसको ज़रूर देख लें। ठीक है, इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए PGT के लिए आपका पीजी होना चाहिए। पीजी में कम से कम आपके 50% अंक होने चाहिए और बीएड में भी कम से कम 50% अंक आपके होने चाहिए, तब आप PGT के लिए आवेदन कर पाएंगे। TGT में भी सेम वही है कि बीएड होना चाहिए और स्नातक में 50%, दोनों में 50% होना कंपलसरी है। अगर आप बनना चाहते हैं प्राइमरी शिक्षक तो इसके लिए स्नातक में 50%, साथ ही साथ 2 साल का डीएलएड, बीएलएड या फिर अगर आपने बीएड किया है और आपने 6 महीने का जो ब्रिज कोर्स होता है उसको किया है तो आप प्राइमरी शिक्षक के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर बीएड वाले भी प्राइमरी में आवेदन कर सकते हैं, बशर्ते कि उन्होंने 6 महीने का ब्रिज कोर्स अपना कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, और यहाँ पर एक बात और आपको बता दें कि मान लेते हैं TGT में ग्रेजुएशन में आपके लेस देन 50% है, बीएड में आपके 50% हैं और TGT के लिए अगर आपने, अ, PGT किया हुआ है तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, सीटीईटी या फिर टीईटी ये मैंडेटरी नहीं है। अगर आप सीटेट पास हैं तो आप रेगुलर जो शिक्षक बनेंगे अस्थायी पद के लिए चुने जाएंगे। अगर आप टीईटी सीटीईटी पास नहीं हैं तो यानी कि आपके पास अभी इसका सर्टिफिकेट नहीं है, तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपको मौका मिलेगा कि आने वाले 1-2 सालों में आप सीटेट या टेट क्वालिफाई कर लें, तब तक आप जो है एडहॉक पर, एडहॉक के तौर पर आपको शिक्षक वहाँ पर रख लिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एज के बारे में। तो देखो, अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो आपकी उम्र 1 अप्रैल 2023 को 40 साल से कम होनी चाहिए और, अ, मिनिमम एक्सपीरियंस, नो एक्सपीरियंस, लेकिन अगर आप एक्सपीरियंसड हैं तो आपके लिए जो उम्र सीमा है वो 57 साल तक हो सकती है। मतलब इसके लिए कम से कम 5 साल का अनुभव आपको चाहिए। ठीक है, तो ये बात है एज, अ, क्राइटेरिया के बारे में।
और फाइनल स्कोर कार्ड ये कहाँ से मिलेगा आपको, तो जब आप परीक्षा दे लेंगे तो परीक्षा के चौदह दिन के बाद आपको W W W dot A W E S India dot com पर जाकर आप अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो स्कोर कार्ड आपको मिलेगा वो तीन साल के लिए वैलिड रहेगा। इन तीन सालों में जितने भी आपके आर्मी स्कूल हैं, जहाँ जहाँ से वैकेंसी आएगी, आप वहाँ पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद कहाँ कहाँ पर परीक्षा केंद्र होंगे, यानी कि जो स्क्रीनिंग परीक्षा होगी कहाँ कहाँ पर होगी, तो ये पूरी लिस्ट आपके सामने है। सभी नाम मैं लूँगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इसको देख सकते हैं। सारे शहरों की लिस्ट आपके सामने है। अगर आपको क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है तो रिजोल्यूशन को इंक्रीज़ कर लीजिए या फिर डायरेक्टली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो एक लिंक है उस पर क्लिक करके डाउनलोड आप कर पाएंगे। और देखिए यहाँ पर अगर आप प्राइमरी शिक्षक बनना चाहते हैं तो इसके लिए जो आपकी परीक्षा होगी वो तीन घंटे की होगी, एमसीक्यूज बेस्ड परीक्षा होगी और दो सौ प्रश्नों को आपको हल करना होगा। मैक्सिमम मार्क है टू हंड्रेड। ठीक है, इसमें तीन सेक्शन रहेंगे। जो पहला सेक्शन होगा वो बेसिक जीके और करंट अफेयर का होगा। दूसरा सेक्शन पेडागाजी, करिकुलम और एजुकेशन पॉलिसी मैटर्स पर होगा। तीसरा सेक्शन एकेडमिक प्रोफिशिएंसी पर आधारित रहेगा। वहीं पर अगर आप TGT के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो सेम है, तीन घंटे दो सौ क्वेश्चन, एमसीक्यूज बेस्ड परीक्षा, दो सौ अंकों की परीक्षा होगी और वही तीन सेक्शन रहेंगे, बेसिक जीके और करंट अफेयर, पेडागाजी, करिकुलम और एजुकेशनल पॉलिसी मैटर्स और एकेडमिक प्रोफिशिएंसी के आधार पर आपकी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। और सेम पैटर्न जो है TGT के लिए भी है, तीन घंटे की परीक्षा, टू हंड्रेड एम एम और दो सौ प्रश्न, एमसीक्यूज बेस्ड सेक्शन जो है बिल्कुल वही है, तीन सेक्शन और उसी पर आधारित प्रश्न। तो ये आपने देख लिया कि इसका सिलेबस क्या हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने शायद आपको हर बात जो आप जानना चाहते हैं उसका आंसर दे दिया है। अगर अभी भी आपके मन में कोई भी डाउट है तो नीचे आप कमेंट कीजिएगा, उसका आंसर मैं आपको ज़रूर दूंगा। और देखिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करके जाइएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो मोस्ट वेलकम है आपका, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।